दोस्तों, ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए आप भी अगर लाइसेंस learning licence का ऑनलाइन टेस्ट देने जा रहे हैं तो आप भी इस वीडियो को पूरा देखिए। यहाँ पर हम लोग उन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जिन क्वेश्चंस को एग्जाम में पूछा जाता है, यानी कि ड्राइविंग लाइसेंस का जो टेस्ट होता है ऑनलाइन उसमें पूछा जाता है और आप सही आंसर लगा पाएंगे, चाहे आप आर टी ओ में जाके टेस्ट दें या आप ऑनलाइन टेस्ट दें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर है कि आप एक सकरे पुल की ओर बढ़ रहे हैं और तभी दूसरी ओर से एक अन्य वाहन पुल में प्रवेश करने वाला है। तो ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं कि गति बढ़ाएं और जितनी जल्दी हो सके पुल को पार करने की कोशिश करें। दूसरा ऑप्शन है हेडलाइट पर रखो और पुल को पार करो। तीसरा ऑप्शन है जब तक प्रतीक्षा करें जब तक कि अन्य वाहन पुल को पार ना कर दे फिर आगे बढ़ें। तो दोस्तों यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोग बताइएगा। चलिए मैं इस क्वेश्चन का आंसर आपको बता देता हूँ। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री है जब तक प्रतीक्षा करें जब तक कि अन्य वाहन पुल को पार ना कर दे और फिर आगे बढ़ें। दोस्तों अगला क्वेश्चन है प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। आपको एक चिन्ह दिखाई दे रहा है, तो ये चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? यहाँ पर आप इस चिन्ह को देख पा रहे हैं, ये चिन्ह आपको क्या प्रदर्शित करता है? पहला है बाएं चलें, दूसरा है बाईं ओर के लिए रास्ता नहीं है, तीसरा है बाएं मुड़ना जरूरी है, चौथा है दाएं मुड़ना अनिवार्य है। तो सही आंसर है इसका बाएं मुड़ना जरूरी है, ऑप्शन नंबर थ्री बाएं मुड़ना जरूरी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि दुर्घटना के लिए जिम्मेदार उस वाहन को जिसके द्वारा किसी व्यक्ति को हताहत किया गया है। दुर्घटना के लिए जिम्मेदार किसी उस वाहन को जिसके द्वारा किसी व्यक्ति को हताहत किया गया है। पहला ऑप्शन है आप उस वाहन को निकट की पुलिस चौकी पर ले जाएंगे तथा दुर्घटना की सूचना दर्ज कराएंगे। दूसरा ऑप्शन है वाहन को रोककर। तीसरा ऑप्शन है पुलिस चौकी में सूचना दर्ज कराएंगे और चौथा है कुछ नहीं करेंगे। तो इसका सही आंसर है option number three. Option number three यहाँ पर दोस्तों है पुलिस चौकी में सूचना दर्ज कराएंगे, ये इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। ये एक चिन्ह है दोस्तों, ये क्या प्रदर्शित करता है? पहला ऑप्शन है रास्ता दीजिए, दूसरा ऑप्शन है यहाँ पर आगे अस्पताल है, तीसरा ऑप्शन है आगे यातायात है और चौथा ऑप्शन है रुकिए। तो ये दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो आपका है यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन, रास्ता दीजिए। ये दोस्तों यहाँ ध्यान से देख लीजिए इस चिन्ह को, इस चिन्ह का मतलब है रास्ता दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है एक तरफा रास्तों पर, एक तरफा रास्तों पर पहला ऑप्शन है वाहन खड़ा करना निषेध है, दूसरा ऑप्शन है ओवरटेकिंग निषेध है, तीसरा ऑप्शन है रिवर्स गियर में वाहन नहीं चलाना चाहिए, और इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है option number three. Option number three जो है वो है आपका रिवर्स गियर में वाहन नहीं चलाना चाहिए। ये इसका करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन हम लोग ले लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। ये एक चिन्ह है, ये क्या प्रदर्शित करता है? प्रवेश निषेध है, दूसरा है एक तरफा रास्ता, गति सीमा खत्म, इनमें से कोई नहीं, और ऑप्शन नंबर टू इसका आंसर है। तो ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर दिया गया है वो है आपका एक तरफा रास्ता। ठीक है, एक तरफा रास्ता इसका आंसर है। ये देख लीजिए चिन्ह को जरा ध्यान से, इसमें एक तरफ के एरो पर मार्किंग नहीं की गई है, लेकिन एक तरफ के एरो पर मार्किंग की गई है, तो यहाँ पर आंसर है एक तरफ रास्ता। अगला क्वेश्चन है, आप किसी वाहन को ओवरटेक कर सकते हैं उस वाहन की दाहिनी ओर से, उस वाहन की बाईं ओर से, वाहन की बाईं ओर से। पहला ऑप्शन था उस वाहन की दाहिनी ओर से, दूसरा ऑप्शन है उस वाहन की बाईं ओर से, और अगला है वाहन की बाईं ओर से, वाहन की किसी भी ओर से नहीं। ऑप्शन नंबर वन इसका आंसर है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर है वो है आपका उस वाहन की दाईं ओर से, दाहिनी ओर से, उस वाहन की दाहिनी ओर से आप ओवरटेक कर सकते हैं। और यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। ये चिन्ह जो है ये क्या प्रदर्शित करता है? दायां मोड़ निषेध, दाईं ओर तीव्र कर्व, भू यू मोड़ निषेध, ओवरटेकिंग निषेध है। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है आपका यू मोड़ निषेध। ठीक है, करेक्ट आंसर इसका यू मोड़ निषेध। ठीक है, यू टर्न दिया हुआ है और उस पर लिखा हुआ है यू मो, उस पर मार्किंग लगी हुई है, तो यू मोड़ निषेध। अब अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, ग्यारहवां क्वेश्चन। जब कोई वाहन किसी बिना सुरक्षा प्रहरी वाले रेलवे लाइन क्रॉसिंग के निकट हो तो उसे पार करने से पूर्व वाहन चालक को वाहन को मार्ग के बाईं ओर रोकेंगे, वाहन से उतरकर यह सुनिश्चित करेंगे कि दोनों ओर से कोई रेल या ट्रॉली तो नहीं आ रही। हॉर्न देकर रेलवे क्रॉसिंग को यथाशीघ्र शीघ्रातिशीघ्र पार करने का प्रयास करना चाहिए। रेल के गुजरने तक प्रतीक्षा करनी चाहिए।
इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर वन, जो कि है आपका यहाँ पर कि वाहन को मार्ग के बाईं ओर रोकेंगे, वाहन से उतरकर यह सुनिश्चित करेंगे कि दोनों ओर से कोई रेल या ट्रॉली तो नहीं आ रही है। अगले प्रश्न की ओर मूव करेंगे। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। ये एक चिन्ह है। पहला है पदयात्री पारपथ, दूसरा है पदयात्री प्रवेश कर सकते हैं, तीसरा है पदयात्री निषेध, चौथा है आगे विद्यालय है। और इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर वन, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर वन है पदयात्री पारपथ। देखिए ये लाइंस बनी है, उसके ऊपर एक व्यक्ति जा रहा है, तो इसका जो अर्थ है पदयात्री पारपथ। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों मूव करते हैं। अगला प्रश्न है, आप किस प्रकार से एक परिवहन वाहन की पहचान करेंगे? तो ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, उसके टायरों की माप देखकर, वाहन के रंग से, वाहन की नंबर प्लेट देखकर, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री है, वाहन की नंबर प्लेट देखकर। वाहन की नंबर प्लेट देखकर आप उस परिवहन वाहन की पहचान कर सकते हैं। प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है पार्किंग, दाईं तरफ ही चलिए, दाईं ओर वाहन खड़ा करना स्वीकृत है, दाईं ओर मुड़ना बाध्यकारी है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर टू है। ऑप्शन नंबर टू है दाईं ओर वाहन खड़ा करना स्वीकृत है, यानी ये पार्किंग, पार्किंग मतलब खड़ा करना, और दाईं ओर का निशान लगा हुआ है तो दाईं ओर वाहन खड़ा करना स्वीकृत है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न ले लेते हैं। एक प्रशिक्षु लाइसेंस, लर्निंग लाइसेंस की वैधता रहती है जब तक कि वाहन चालक ने लाइसेंस प्राप्त ना हो जाए। लर्निंग लाइसेंस जारी होने की दिनांक से छः महीनों तक के लिए, लर्निंग लाइसेंस की दिनांक से एक सौ बीस दिन तक के लिए, और एक तीस दिन के लिए। इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर टू है, वो है यहाँ पर लर्निंग लाइसेंस जारी होने की दिनांक से छः महीनों तक के लिए। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं दोस्तों। प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। ये एक चिन्ह है, ये क्या प्रदर्शित करता है? पहला है आपका यू टर्न निषेध, दूसरा है आपका दाएं मुड़ना निषेध, और तीसरा है दाईं ओर से ओवरटेकिंग निषेध, और अगला है बाएं मुड़ना वर्जित है। लास्ट में है इसका आंसर। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका जो दाएं मुड़ना निषेध जो है दोस्तों ये इसका करेक्ट आंसर है। आप देख सकते हैं दाईं ओर का मुड़ाव बना हुआ है और उस पर एक मार्किंग की गई है उस पर, तो इसका मतलब है कि दाएं मुड़ना निषेध है इसके अनुसार। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर है, एक ऐसे मार्ग पर जहां कोई फुटपाथ नहीं है वहां पदयात्री को, मतलब एक ऐसा कोई मार्ग है जहां पर कोई फुटपाथ नहीं है वहां पर एक पदयात्री को मार्ग के बाईं ओर ही चलना चाहिए, मार्ग के दाईं ओर ही चलना चाहिए, पदयात्री, लास्ट है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो correct answer option number two है और वो है आपको मार्ग के दाईं ओर ही चलना चाहिए, मार्ग के दाईं ओर ही आपको चलना चाहिए। जहाँ पर कोई फुटपाथ नहीं है वहाँ पर आपको मार्ग के दाईं ओर ही चलना चाहिए। ये इसका करेक्ट आंसर है पदयात्री को, जहाँ पर कोई फुटपाथ नहीं है। दोस्तों अगला प्रश्न है, निम्नांकित चिन्ह का तात्पर्य क्या है। तो आपको एक चिन्ह दिया हुआ है, उसका तात्पर्य आपको बताना है कि क्या है। और ये देखिए एक हॉर्न टाइप का बना हुआ है, उस पर उस पर लिखा हो, उस पर मार्किंग लगी हुई है। पहला है हॉर्न बजाना बजाना निषेध, दूसरा है हॉर्न बजाना अनिवार्य है, तीसरा कृपया हॉर्न दीजिए, चौथा आगे अस्पताल है। और सही answer option number one, option number one है हॉर्न बजाना निषेध। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, निम्न प्रकार के वाहन को अवश्य रास्ता खाली करके दिया जाना चाहिए। पुलिस वाहन को, एम्बुलेंस, अग्निशमन वाहन को, तीव्र व अति तीव्र बसों को, प्रतिबंध समाप्त। तो यहाँ पर दूसरा आंसर है एम्बुलेंस व अग्निशमन वाहन को। तीसरा अगला क्वेश्चन हम लोग ले लेते हैं, प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित किया करता है। ये जो चिन्ह है ये क्या प्रदर्शित करता है, आप चिन्ह देख लीजिए, ध्यान से देखें जरा। आगे दोनों ओर आगे दोनों ओर सड़क है, आगे सकरा पुल है, आगे रास्ता सकरा है, इनमें से कोई नहीं। आंसर है ऑप्शन नंबर टू, आगे सकरा पुल है। याद रखिए दोनों तरफ सड़क नहीं, आगे सकरा पुल है। आ, एक बार देख लीजिए इसको और आंसर है आगे सकरा पुल है। नेक्स्ट हम लोग ले लेते हैं, विपरीत दिशा से आने वाले वाहन पास हो सकता है। विपरीत दिशा से आने वाला वाहन पास हो सकता है आपकी दाईं ओर से, आपकी बाईं ओर से, किसी भी सुविधाजनक ओर से, इनमें से कोई नहीं। आंसर है ऑप्शन नंबर वन और इसका जो आंसर है वो है आपकी दाईं ओर से, हमारी दाईं ओर से वाहन पास हो सकता है। ये जो चिन्ह है इसका मतलब क्या है? पहला ऑप्शन है प्राथमिक चिकित्सा चौकी, आग आराम करने की जगह अस्पताल, आगे अस्पताल है, petrol pump. Correct answer option number three जो कि है आगे अस्पताल है। ठीक है, किसी वाहन चालक वाहन का चालक ओवरटेक कर सकता है, किसी वाहन का चालक ओवरटेक कर सकता है। तो पहला ऑप्शन है पर्वतीय मार्ग से उतरते हुए यदि मार्ग पर्याप्त चौड़ा है, जब आगे चलने वाले वाहन के चालक की अनुमति से कभी ओवरटेक नहीं कर सकता है। Correct answer option number three, आगे चलने वाले वाहन के चालक की अनुमति से ओवरटेक कर सकता है। नेक्स्ट दोस्तों हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन ले लेते हैं, क्या क्वेश्चन है नेक्स्ट। तो यहाँ पर क्वेश्चन है प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। प्रस्तुत चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? पहला है प्राथमिक चिकित्सा चौकी, दूसरा है आराम करने की जगह, तीसरा है आपका अस्पताल, चौथा है इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number one प्राथमिक चिकित्सा चौकी, ध्यान से देख लीजिए प्राथमिक चिकित्सा चौकी। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, किसी मोटर वाहन का चालक वाहन चला सकता है मार्ग की दाईं ओर, मार्ग की बाईं ओर, मार्ग के मध्य में। Correct answer option number two है मार्ग की बाईं ओर, है ना, ये इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। एक ये बना हुआ है, पहला अस्पताल, दूसरा आराम करने की जगह, तीसरा प्राथमिक चिकित्सा चौकी, चौथा है पेट्रोल पंप। इसका correct answer option number two है आराम करने की जगह। देखिए अस्पताल और आराम करने की जगह में अंतर होता है, तो इसको ध्यान रखिएगा।
अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, जब कोई जब कोई वाहन रात्रि के समय रास्ते के किनारे पार्क किया गया हो तो रात्रि के समय रास्ते के किनारे पार्क किया गया हो तो वाहन को लॉक किया जाना चाहिए। उस वाहन के लाइसेंस प्राप्त वाहन चालक को चालक सीट पर जरूरी रहना चाहिए। पार्किंग लाइट को खुला रखना चाहिए। इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number three है, पार्किंग लाइट को खुला रखना चाहिए। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। इसका पहला है रास्ता बंद है, दूसरा वाहन खड़ा करना मना है, तीसरा गति सीमा पर प्रतिबंध समाप्त, और चौथा है इसका जो आ, कुछ नहीं है, तीसरा इसका करेक्ट आंसर है गति सीमा पर प्रतिबंध समाप्त। ये अगर मार्क आ गया तो फिर गति सीमा मतलब पर प्रतिबंध जो लगा था वो समाप्त हो चुका है। अगला ले लेते हैं, फॉग लैंप का प्रयोग किया जाना चाहिए रात्रि के समय पर जहां कोहरा हो, जब विपरीत ओर से आने वाला वाहन डिम लाइट का प्रयोग नहीं कर रहा है। इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है, जब वहां कोहरा हो तब आप जो है फॉग लैंप का प्रयोग कर सकते हैं, उसका नाम ही है फॉग लैंप। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। आगे देखिए ये पुल जैसा जो पहले दिया था वही है, और पहला है आगे रास्ता तंग है, आगे रास्ता सकरा पुल है, आगे दोनों ओर मार्ग है और प्रवेश निषेध। इसमें से correct answer option number one है, आगे रास्ता तंग है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, जेब्रा लाइन बनी होती है। जेब्रा लाइन पहला है वाहन रोकने के लिए, दूसरा है पदयात्री पारपथ के लिए, तीसरा है वाहनों को प्रमुखता देने के लिए, चौथा इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है यहाँ पर इसका ऑप्शन नंबर टू दोस्तों आपके लिए क्या है, ये देखिए जेब्रा लाइन बनी होती है, पदयात्री पारपथ के लिए जेब्रा लाइन बनी होती है, देखिए ध्यान से। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। ये एक चिन्ह है, जरा ध्यान से देख लें आप इस चिन्ह को, है ना, आप चिन्ह को जरा ध्यान से देख लें। चिन्ह ये है, ये चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? तो पहला ऑप्शन है रेलवे स्टेशन निकट है, ध्यान से देखिएगा एक रेल बनी हुई है, तो सुरक्षा प्रहरी रहित रेलवे लेवल क्रॉसिंग, सुरक्षा प्रहरी वाला लेवल क्रॉसिंग, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है इसका, जो कि है आपका सुरक्षा प्रहरी रहित रेलवे लेवल क्रॉसिंग। याद रखिए सुरक्षा मतलब वहां पर कोई सुरक्षा प्रहरी नहीं है, ऐसी लेवल क्रॉसिंग है, ये आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों ले लेते हैं, वो है आपके सामने, यदि निकटतम कोई एम्बुलेंस हो तो उसे रास्ता दिया जाना चाहिए। यदि आगे की ओर से कोई वाहन ना हो उसे प्रमुखता देने की कोई आवश्यकता नहीं है। वाहन चालक को रास्ते के किनारे अपना वाहन चलाकर उसे रास्ता मुक्त कर के करने देना चाहिए। ये हाँ, यदि वहाँ हरी लाइट हो तो। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीन है, वाहन चालक को रास्ते के किनारे अपना वाहन चलाकर उसे रास्ता मुक्त करके देना चाहिए। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रस्तुत चिन्ह प्रदर्शित करता है। ये एक चिन्ह है, ये क्या प्रदर्शित करता है? और पहला ऑप्शन है दाईं ओर प्रवेश निषेध है, अगला है बाईं ओर से प्रवेश निषेध, ओवरटेकिंग निषेध। Correct answer option number three overtaking निषेध। ध्यान रखिए ये चिन्ह, ध्यान रखिए ओवरटेकिंग निषेध।
अगला है लाल यातायात बत्ती से संकेत करती है। लाल यातायात बत्ती से संकेत करती है। पहला ऑप्शन है वाहन सावधानी बरतते हुए आगे बढ़ सकते हैं, दूसरा है वाहन रोक दिया जाए, तीसरा है वाहन की गति कम की जाए, चौथा है वाहन नहीं रोकें। इसका correct answer option number two है, जिसका है कि वाहन रोक दिया जाए। लाल बत्ती जो है वो संकेत करती है कि वाहन रोक दिया जाए। जब एक मोटर वाहन किसी दुर्घटना में लिप्त हो तो क्या करना चाहिए? नज़दीकी पुलिस स्टेशन में चौबीस घंटों के भीतर सूचना दर्ज करानी चाहिए, बारह घंटों के भीतर नज़दीकी पुलिस स्टेशन में सूचना दर्ज करानी चाहिए, अड़तालीस घंटों के भीतर नज़दीकी पुलिस स्टेशन में सूचना दर्ज कराएं। Correct answer option number one है नज़दीकी पुलिस स्टेशन में चौबीस घंटों के भीतर सूचना दर्ज करानी चाहिए। तो दोस्तों जब कोई मोटर वाहन किसी दुर्घटना में लिप्त हो तो नज़दीकी पुलिस स्टेशन में चौबीस घंटों के भीतर सूचना दर्ज करानी चाहिए। इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं और इस प्रश्न में आपको एक चिन्ह दिया गया है। पहला ऑप्शन है आदमी कार्य पर है, दूसरा ऑप्शन है कि बच्चे खेल रहे हैं, तीसरा ऑप्शन है पदयात्री पारपथ और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों इसका वन। तो वन जो है वो है आपका आदमी कार्य पर है। देख सकते हैं आप इसमें आदमी कार्य कर रहा है। अगला प्रश्न है यदि किसी दुर्घटना की वजह से किसी थर्ड पार्टी की किसी संपत्ति का नुकसान होता है तो पहला ऑप्शन है कि वाहन चालक को चौबीस घंटे के भीतर निकट की पुलिस स्टेशन में सूचना दर्ज करानी चाहिए। अगला है वाहन चालक को किसी निकट के पुलिस स्टेशन में सात दिन के भीतर सूचना दर्ज करानी चाहिए। अगला है किसी थाने में कोई सूचना दर्ज कराने की आवश्यकता नहीं है। लास्ट है इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर है कि यदि किसी दुर्घटना में किसी थर्ड पार्टी को कोई नुकसान हुआ है तो वाहन चालक को चौबीस घंटे के भीतर निकट की पुलिस स्टेशन में सूचना दर्ज करानी चाहिए। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। यह चिन्ह प्रदर्शित करता है। ये एक चिन्ह है, थोड़ा ध्यान से इस चिन्ह को देखिएगा। मैं आपको थोड़ा इसको जूम इन कर देता हूँ जिससे आप इसको और अच्छे से देख पाएँ, क्योंकि ये से चिन्ह अगर पेपर में आते हैं आप नहीं देख पाते। ये देखिए इस प्रकार का ये चिन्ह है और इसका मतलब क्या है। पहला है आपका रास्ता खराब है, दूसरा ऑप्शन है रास्ता फिसलन भरा है, तीसरा है चट्टानें गिर रही हैं, चौथा इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number three है जिसका है चट्टानें गिर रही हैं। तो इस जगह पर बहुत संभल के चलना है, पहाड़ी एरियाओं में ये लगे होते हैं साइन बोर्ड, इसका अर्थ है चट्टानें गिर रही हैं। ठीक है, तो आप जब चट्टानें अगर गिरें तो उस रास्ते से बहुत संभल के चलना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है वो है यदि हमारे पीछे से आने वाला वाहन हमारे वाहन को ओवरटेक करना शुरू करता है तो हमें दूसरे वाहन को ओवरटेक नहीं करना चाहिए, हमें दूसरे वाहन को ओवरटेक कर सकते हैं, हम हॉर्न बजाते हुए दूसरे वाहन को ओवरटेक कर सकते हैं, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number one है हमें दूसरे वाहन का ओवरटेक नहीं करना चाहिए। ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। अगर कोई पीछे से करता है ओवरटेक तो आपको नहीं करना चाहिए। अगला है यह चिन्ह प्रदर्शित करता है। इसमें एक नाव बनी हुई है, आप देख सकते हैं ध्यान से। आगे पुल है, नौका, तो आगे खाने पीने का स्टॉल है, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है नौका।
अगला है, हमसे आगे वाले वाहन के वाहन चालक ने हमें अपने वाहन को ओवरटेक करने का संकेत नहीं दिया है, हम ओवरटेक कर सकते हैं, हमें ओवरटेक नहीं करना चाहिए, हम हॉर्न बजाने के साथ ओवरटेक कर सकते हैं। Correct answer option number two, हमें ओवरटेक नहीं करना चाहिए। यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, एक चिन्ह आपको दिया हुआ है और वो चिन्ह मैं आपको बताता हूँ क्या है। ये एक चिन्ह है, यह चिन्ह प्रदर्शित करता है तीव्र चढ़ाई, तीव्र ढलान, रास्ता फिसलन भरा, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number one है तीव्र चढ़ाई, ध्यान रखिएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, जब हमारा वाहन ओवरटेक किया जा रहा हो तो पहला है हमें अपने वाहन की गति नहीं बढ़ाना चाहिए, हम गति बढ़ा सकते हैं। थर्ड है आपका हम सावधानी का ध्यान रखते हुए गति बढ़ा सकते हैं। चौथा है इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर वन है, जो कि है हमें अपने वाहन की गति नहीं बढ़ाना चाहिए हमारा जब हमारा वाहन ओवरटेक किया जा रहा हो तो। अगला है यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, ये चिन्ह आपको दिया गया है, यह चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? पहला है आपका तीव्र चढ़ाई, दूसरा है आपका तीव्र ढलान, तीसरा है फिसलन भरा रास्ता और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो correct answer option number two है, जो आप देख सकते हैं, जो कि है आपका तीव्र ढलान। तीव्र ढलान इसका करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, निम्न दशाओं में वाहन खड़ा करना मना है। अस्पताल के प्रवेश द्वार पर, रास्ते के बाईं ओर, बाजार क्षेत्र में स्थित पार्किंग में, इनमें से कोई नहीं। तो correct answer option number one है, अस्पताल के प्रवेश द्वार पर वाहन खड़ा करना मना है। अगला क्वेश्चन है, यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, एक चिन्ह आपको दिया गया है, थोड़ा जूम इन कर देता हूँ, ध्यान से देख लीजिएगा इस चिन्ह को। तो ये देखिए ये एक चिन्ह है। तो पहला ऑप्शन है मध्य में नाली है, आगे पुल है, बीच में अंतराल है, उपरोक्त सभी। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर थ्री तीन, बीच में अंतराल है, ये इसका करेक्ट आंसर दोस्तों है, याद रखिए। ये देखिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, सार्वजनिक सेवायान को चलाते समय धूम्रपान करने के फलस्वरूप ड्राइविंग लाइसेंस का निलंबन हो सकता है, जुर्माना हो सकता है, उपरोक्त में से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number one, driving licence का निलंबन हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, यह चिन्ह प्रदर्शित करता है। आपके सामने एक चिन्ह आपको दिया हुआ है, मैं थोड़ा इसको बड़ा कर देता हूँ जिससे आप उसको देख पाएँ। ये देखिए ये एक चिन्ह है। तो पहला ऑप्शन है आगे अवरोध है, आगे रेलवे क्रॉसिंग है, आगे भार पुल है, या इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर है दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर वन, जो कि है आगे अवरोध है। ये देखिए ध्यान से, ये अवरोधक का आपको दिया हुआ है, आगे अवरोध है, इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, सार्वजनिक स्थानों पर वाहन खड़ा छोड़ देने से दूसरों को व यात्रियों व अन्य को असुविधा होने पर।
यानी कि सार्वजनिक स्थानों पर अगर आप वाहन खड़ा छोड़ देते हैं तो उससे दूसरों व यात्रियों को अन्य को असुविधा होने पर पहला ऑप्शन है आपके सामने ड्राइविंग लाइसेंस को निलंबित निरस्त किया जा सकता है, केवल जुर्माना होता है, उपरोक्त में से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर है option number one, option number one जिसका की करे option number one driving licence को निलंबित या निरस्त किया जा सकता है सार्वजनिक स्थानों पर अगर आप वाहन खड़ा छोड़ देते हैं तो, और जिससे दूसरे यात्रियों को अन्य को असुविधा हो रही तो। यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, ये देखिए एक चिन्ह है आपके सामने, ये क्या प्रदर्शित करता है? टी के आकार का ऊपर रेड कलर है, नीचे ब्लैक है, तो ये क्या प्रदर्शित करता है? पहला है आगे नौका मार्ग है, आगे मुख्य रास्ता है, रास्ता नहीं है। इसका correct answer option number three है, ऑप्शन नंबर थ्री है रास्ता नहीं है। ठीक है, आगे बिल्कुल रेड लाइन बनी हुई है तो इसका मतलब है कि रास्ता नहीं है। मालवाहक वाहनों पर क्षमता से अधिक भार ले जाना, मालवाहक वाहनों पर क्षमता से अधिक भार ले जाना वैधानिक रूप से नहीं है, केवल जुर्माना होता है, ड्राइविंग लाइसेंस को निलंबित या निरस्त किया जा सकता है। Correct answer option number three है, ड्राइविंग लाइसेंस को निलंबित या निरस्त किया जा सकता है। अगला प्रश्न हम लोग ले लेते हैं। यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, एक चिन्ह है आपका पी बना हुआ है और दोनों ओर एरो के निशान बने हुए हैं। पहला है पार्किंग वर्जित है, दूसरा है दोनों तरफ ओर पार्किंग है, तीसरा है पुलिस सहायता चौकी है। इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है जो कि है दोनों ओर पार्किंग है। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। यदि किसी टैक्सी का चालक इस वजह से यात्रा पर ले जाने से मना करता है क्योंकि दूरी कम है तो तो ड्राइविंग लाइसेंस को निलंबित या निरस्त किया जा सकता है, केवल जुर्माना होता है, दोनों में से कुछ नहीं होता है, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर है, correct answer option number one जो कि है ड्राइविंग लाइसेंस को निलंबित या निरस्त किया जा सकता है। अगला है यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, एक पी बना हुआ है और इसमें एक आपको मैं थोड़ा सा जूम इन करके और बता देता हूँ कि चिन्ह क्या है, और एक ट्रैक्टर टाइप से कुछ बना हुआ है। तो देखते हैं, स्कूल और मोटरसाइकिल पार्किंग स्थल, स्कूल और मोटरसाइकिल वर्जित, स्कूल मोटरसाइकिल मरम्मत, इनमें से कोई नहीं। Correct answer is option number one और इसका जो option number one correct answer है स्कूल और मोटरसाइकिल पार्किंग स्थल, इसका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों ये जो चिन्ह बना हुआ है ये हाँ स्कूटर और मोटरसाइकिल के लिए ही बना हुआ है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि यदि आप किसी ऐसे तिराहे पर पहुंचते हैं जहां पर यातायात बत्ती या पुलिसमैन नहीं है तो उन मार्गों से तिराहे की तरफ आने वाले सभी वाहनों यातायात को रास्ता देंगे। दूसरा है यथोचित संकेत देंगे व हॉर्न देकर आगे बढ़ेंगे। तीसरा है अपनी दाईं ओर से तिराहे की तरफ आने वाले यातायात को रास्ता देंगे और यथोचित संकेत देने के बाद आगे बढ़ेंगे। एंड लास्ट है इनमें से कोई नहीं, तो correct answer option number three है ऑप्शन नंबर थ्री है आपका यथोचित संकेत देंगे व हॉर्न देकर आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, एक चिन्ह है, कार बनी हुई है, पी लिखा हुआ है। देखते हैं इसका आंसर क्या है। पहला है निजी कारों के लिए प्रवेश निषेध, टैक्सी पार्किंग स्थल, पुलिस वाहनों के लिए पार्किंग स्थल, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है टैक्सी पार्किंग स्थल। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। जब आप किसी ऐसे तिराहे की ओर बढ़ रहे हों जहां पीली सिग्नल बत्ती चमक रही हो तो आपको आ, चाहिए, आपको क्या चाहिए, ये यहाँ पर इन्होंने कहा है। देख लेते हैं यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर। तो पहला है क्योंकि वहाँ कोई प्रतिबंध नहीं है इसलिए उसी गति से आगे बढ़ते रहेंगे। वाहन रोककर बत्ती हरी होने का इंतजार करेंगे। वाहन की गति धीमी करके आगे बढ़ेंगे जब तक यह निश्चित हो जाएगा कि ऐसा करना सुरक्षित है। वाहन की गति बढ़ाकर सावधानी से आगे बढ़ेंगे। Correct answer option number three है, आ, वाहन की गति धीमी करके तभी आगे बढ़ेंगे जब यह निश्चित हो जाएगा कि ऐसा करना सुरक्षित है। अगला ले लेते हैं क्वेश्चन। यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, एक पी बनी हुई है और पीला सा ऑटो वगैरह या कुछ ऐसा बना हुआ है। तो पहला है आपका पेट्रोल पंप, दूसरा है ऑटो रिक्शा पार्किंग स्थल, तीसरा है आपका ऑटो रिक्शा वर्जित है, चौथा इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है इसका। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर है ऑटो रिक्शा पार्किंग स्थल। अगला क्वेश्चन हम लोग ले लेते हैं दोस्तों, जो है आपके सामने। जहां पर रास्ता लगाकर पीली रेखा से चिन्हित किया गया हो वहां वाहनों को, पहला ऑप्शन है पीली रेखा को ना तो छूना चाहिए और नहीं पार करना चाहिए। दूसरा है केवल पीली रेखा के दाईं ओर से ओवरटेक करने देना चाहिए। अगला है आगे वाली वाहन को ओवरटेक करते समय पास रहना चाहिए। लास्ट है इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर इसका दोस्तों option number one. Option number one जो कि है केवल पीली रेखा के, नहीं नहीं ऑप्शन नंबर वन है पीली रेखा को ना तो छूना चाहिए और ना ही पार करना चाहिए, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला है यह चिन्ह प्रदर्शित करता है। अब गाड़ी बनी हुई है, उसके आगे कुछ सिग्नल्स टाइप के पीले और रेड कुछ निशान बने हुए हैं। पीछे से आने वाले वाहन को रुकने का अनुरोध करना। अगला है दाएं मुड़ना चाहते हैं। तीसरा है विपरीत दिशा से आने वाले वाहन को रुकने का वाहन का रुकने का अनुरोध करना। इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर है इसका option number two. Option number two है दाएं मुड़ना चाहते हैं। हाँ, ये दाएं मुड़ना चाहते हैं, इंडिकेट कर रहा है, इंडिकेटर दे रहा है, तो यहाँ पर दाएं मुड़ना चाहते हैं, ये चिन्ह है। अगला है जब आप किसी ढलवा मार्ग पर वाहन चला रहे हों तो आपको पहाड़ से नीचे उतरने वाले वाहनों को प्राथमिकता देनी चाहिए। अगला है पहाड़ पर चढ़ने वाले वाहनों को प्राथमिकता देनी चाहिए। तीसरा है भारी मालवाहक वाहनों को प्राथमिकता देनी चाहिए। चौथा इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू है, जो कि है आपका पहाड़ से नीचे उतरने वाले वाहनों को प्राथमिकता देनी चाहिए। नहीं नहीं, करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, पहाड़ पर चढ़ने वाले वाहनों को प्राथमिकता देनी चाहिए। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट है। तो चढ़ने वाले वाहनों को प्राथमिकता देनी पड़ेगी आपको, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ये देखिए, यह चिन्ह प्रदर्शित करता है। इसमें आपका जो है इंडिकेटर चल रहा है, बाएं मुड़ना चाहते हैं, दाएं मुड़ना चाहते हैं, तो यहाँ पर correct answer option number one है। आप खुद देख सकते हैं, बाएं बाएं मुड़ने का अनुरोध कर रहे हैं तो बाएं मुड़ना चाहते हैं, इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट हम ले, ले लेते हैं क्वेश्चन, किसी ट्रैक्टर के चालक को ट्रैक्टर में इनको नहीं बिठाना चाहिए। पहला ऑप्शन है चालक के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति को, चालक के अतिरिक्त तीन से ज़्यादा व्यक्तियों को, चालक सहित दो से अधिक व्यक्तियों को, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number one है, चालक के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति को नहीं बिठाना चाहिए ट्रैक्टर में, किसी ट्रैक्टर चालक को ट्रैक्टर में, ये नियम है दोस्तों। अगला दे, देख लेते हैं क्वेश्चन, यह चिन्ह प्रदर्शित करता है। एक चिन्ह है बना हुआ है, आप देखते हैं इसका क्या आंसर है। दाएं मुड़ना चाहते हैं, विपरीत दिशा से आने वाले वाहनों वाले दिशा से आने वाले को रुकने का अनुरोध कर रहे हैं, वाहन की गति धीमी करना चाहते हैं। तो देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों यहाँ पर option number three, option number three जो कि है आपका वाहन की गति धीमी करना चाहते हैं। ये ये देखिए, ये है इसका चिन्ह और इसका करेक्ट आंसर है वाहन की गति धीमी करना चाहते हैं। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। जब कोई वाहन, पहला है शाखा पथ से मुख्य पथ प्रवेश कर रहा हो तो वाहन चालक को इनको प्राथमिकता देनी चाहिए। अगला है बाईं ओर से आने वाले वाहनों को प्राथमिकता। तीसरा है दाईं ओर से आने वाले वाहनों को जो मुख्य मार्ग पर जा रहे हैं उनमें से कोई नहीं। Correct answer option number three है, दाईं ओर से आने वाले वाहनों को जो मुख्य मार्ग पर जा रहे हैं उनको प्राथमिकता देनी चाहिए। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, एक चिन्ह बना हुआ है, देखते हैं इसका करेक्ट आंसर। सीधे जाना चाहते हैं, अगला है वाहन रोकना चाहते हैं, तीसरा है दाएं मुड़ना चाहते हैं, चौथा है इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट आंसर है वाहन रोकना चाहते हैं, वाहन रोकना चाहते हैं, ये इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट ले लेते हैं, आप किसी वाहन को बाईं ओर से ओवरटेक कर सकते हैं। तो इसका देख लेते हैं, यदि उस वाहन का चालक यह संकेत दे कि वह दाएं मुड़ना चाहता है और वह रास्ते के मध्य की ओर बढ़ रहा है। तो अगला देखते हैं, यदि वह वहाँ बाईं ओर पर्याप्त जगह हो। तीसरा, यदि वह वाहन धीमी गति से चला रहा हो। चौथा, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number one है, जो कि है यदि उस वाहन का चालक यह संकेत दे कि वह दाएं मुड़ना चाहता है और वह रास्ते के मध्य की ओर बढ़ रहा है, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, ये चिन्ह प्रदर्शित करता है। पहला है आपका पीछे से आने वाले सभी वाहन रुक जाएं।
पीछे से आने वाले वाहनों को निकलने दिया जाए। अगला है सामने की ओर से आने वाले वाहनों को रोका जाए। और लास्ट है दाईं ओर से आने वाले वाहनों को रोकने के लिए। तो आप देख सकते हैं इसका जो correct answer option number one है, पीछे से आने वाले सभी वाहन रुक जाएं, ये इसका करेक्ट आंसर दोस्तों है। अगला ले लेते हैं, टेल गॉटिंग क्या है। टेल गॉटिंग क्या है? पहला ऑप्शन है खतरनाक तरीके से अपने आगे आने वाले वाहन के अत्यधिक समीप रखते हुए वाहन चलाएं जो कि खतरनाक हो। तो टेल गोटिंग पहला है खतरनाक तरीके से अपने आगे आने वाले वाहन के अत्यधिक समीप रखते हुए वाहन चलाएं जो कि खतरनाक हो। अगला है आगे वाले वाहन से सुरक्षित दूरी रखते हुए उसी अनुपात में गति को नियंत्रित करना। तीसरा है आने आगे वाले वाहन से कम से कम छः मीटर की दूरी बनाए रखना। चौथा इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number one है। ऑप्शन नंबर वन है खतरनाक तरीके से आ, आ, अपने आगे आने वाले वाहन के अत्यधिक समीप रखते हुए वाहन चलाएं जो कि खतरनाक हो, इसको टेल गो, गोटिंग कहते हैं। अगला है यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, इसमें ये सामने की ओर और लेफ्ट साइड की ओर इशारा कर रहे हैं। तो बाएं ओर से आने वाले वाहन जाएं, विपरीत दिशा से आने वाले वाहनों को पार करने का संकेत करना, आगे व पीछे दोनों ओर से आने वाले वाहनों को रोकने का संकेत करना, और लास्ट है पीछे से आने वाले वाहनों को रोकने के लिए। तो correct answer option number three है इसका, आगे व पीछे दोनों ओर से आने वाले वाहनों को रोकने का संकेत करना, ये है दोस्तों इसका आंसर। अगला है किसी अधिकृत अधिकारी द्वारा वाहन को जब्त किया जा सकता है यदि पहला ऑप्शन है वह वाहन वैध पंजीकरण या परमिट से आच्छादित नहीं है, वह वाहन वैध बीमा से आच्छादित नहीं है, वह वाहन गति सीमा से अधिक गति पर चलित है, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number one है वह वाहन वैध पंजीकरण या परमिट से आच्छादित नहीं है। अगला है यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, आप देख सकते हैं सामने चिन्ह बना हुआ है। सामने ओर से आने वाले वाहनों को रोकने का संकेत करना, पीछे ओर से आने वाले वाहनों को रोकने का संकेत करना, आगे से आने वाले वाहनों को पार करने का संकेत करना। Correct answer option number one है जो कि ये सामने से आने वाले वाहनों को रुकने का संकेत करना। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, इस प्रकार के हॉर्न अनुगत हैं, एयर हॉर्न, विभिन्न ध्वनियों वाले हॉर्न, विद्युत चलित हॉर्न, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर थ्री जो कि है विद्युत चलित हॉर्न। तो इस प्रकार के हॉर्न अनुगत हैं। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं दोस्तों, ऐसे मार्ग जिन पर रिवर्स गियर पर वाहन चलाना वर्जित है, वन वे रोड, दूसरा है तीव्र ढलान वाला मार्ग, तीसरा है उतराई वाला मार्ग और चौथा है तीव्र चढ़ाई वाला मार्ग। पहला ऑप्शन है इसका ऑप्शन नंबर वन। तो ऑप्शन नंबर वन दोस्तों है वो है आपका one way road. One way road पर रिवर्स गियर में वाहन चलाना वर्जित है। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, यदि नशा करके वाहन चलाने का पता चलता है तो चालक को दंड दिया जाएगा। कारावास जो कि पाँच माह तक हो सकती है अथवा दो हज़ार रुपये का जुर्माना अथवा दोनों।
एक वर्ष का कारावास अथवा चार हजार रुपये तक का जुर्माना या दोनों ही, दो वर्ष का सश्रम कारावास, लास्ट है इनमें से कोई नहीं। तो correct answer option number one है इसका, जो कि है आपके सामने एक वर्ष का कारावास, चार हजार तक का जुर्माना या दोनों ही। अगला क्वेश्चन दोस्तों ले लेते हैं। क्वेश्चन है आपके सामने, आप मोटरसाइकिल के शिक्षार्थी लर्नर लाइसेंस धारक हैं, आपको तब वाहन चलाना चाहिए जब यातायात कम हो। दूसरा है, आपको केवल तभी वाहन चलाना चाहिए जब मोटरसाइकिल चलाने के लिए ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त एक अनुदेशक आपके साथ हो। आप वैध डी एल धारक अनुदेशक इंस्ट्रक्टर प्रशिक्षक दे रहा हो के अतिरिक्त किसी और को मोटरसाइकिल पर नहीं बैठाएंगे। वाहन सिर्फ दिन के उजाले में ही चलाएंगे। Correct answer option number three है, आप वैध डी एल धारक अनुदेशक इंस्ट्रक्टर प्रशिक्षक दे रहा हो के अतिरिक्त किसी को मोटरसाइकिल पर नहीं बैठाएंगे। अगला क्वेश्चन है, यदि एक तिराहे की यातायात सिग्नल बत्ती जलती है तो वहां पहुंचने वाले वाहन चालक को अवश्य ही सुरक्षा सुनिश्चित करनी चाहिए, रुकने के लिए गति धीमी कर देनी चाहिए, हॉर्न बजाकर आगे बढ़ना चाहिए। इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है, जो कि कहता है कि रुकने के लिए गति धीमी कर देनी चाहिए। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। सभी प्रकार के मोटर वाहन आच्छादित होने चाहिए। पहला ऑप्शन है जीवन बीमा से, दूसरा है थर्ड पार्टी बीमा से, तीसरा ऑप्शन है व्यापक बीमा से, चौथा ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है, जो कि है आपका थर्ड पार्टी बीमा से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। अपने से आगे चल रहे वाहन से रखी जाने वाली न्यूनतम दूरी, पहला है दस मीटर, दूसरा है चार मीटर, तीसरा है गति के अनुसार सुरक्षित दूरी। इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर है, गति के अनुसार सुरक्षित दूरी। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। किसी निजी वाहन के अनुमत यात्री क्षमता दर्ज होती है पंजीयन प्रमाण पत्र में, टैक्स टोकन में, परमिट में, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर वन, जो कि है आपका पंजीयन प्रमाण पत्र में। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। ओवरटेकिंग वर्जित है जबकि मार्ग टूटी हुई सफेद रेखा से चिन्हित हो, रास्ता जिस पर मध्य में टूटी हुई रेखा पीला रंग की रेखा, और जब वाहन खड़ी पहाड़ी पर चलाया जा रहा हो, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number three है, जब वाहन खड़ी पहाड़ी पर चलाया जा रहा हो। अगला क्वेश्चन दोस्तों ले लेते हैं। यदि मार्ग सफेद टूटी हुई रेखा से चिन्हित किया गया हो तो आपको पथ नहीं बदलना चाहिए। यदि आवश्यकता हो तो पथ नहीं परिवर्तित किया जा सकता है। वाहन को रोक देना चाहिए। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, यदि आवश्यकता हो तो पथ नहीं परिवर्तित किया जा सकता है।
अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, झपकने वाली लाल यातायात बत्ती का मतलब होता है वाहन तब तक रोके रखना चाहिए जब तक कि बत्ती हरी ना हो जाए। वाहन रोककर तब आगे बढ़ेंगे जब ऐसा करना सुरक्षित हो। गति कम करके आगे बढ़ना चाहिए। इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर है दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर टू, जो कि है वाहन रोककर तब आगे बढ़ेंगे जब ऐसा करना सुरक्षित हो। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन है, किसी राज्य के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय राजमार्ग पर चलने वाली चालक सहित नौ बैठक क्षमता की मोटर कार की अधिकतम वैध गति सीमा चलने वाली मोटर कार की अधिकतम अनुगति है। तो यहाँ पर क्वेश्चन कहा गया है कि किसी भी एक राज्य है उस राज्य के अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग जो होते हैं उन पर चलने वाली चालक सहित नौ बैठक क्षमता की मोटर कार की अधिकतम वैध गति सीमा चलने वाली मोटर कार की अधिकतम अनुगति है। चलिए देख लेते हैं, साठ किलोमीटर प्रति घंटा, सौ किलोमीटर प्रति घंटा, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two जो कि यहाँ पर आपको दिया गया है वो है आपका सौ किलोमीटर प्रति घंटा। सुरक्षात्मक चालन क्या है? सावधानी पूर्वक इस पूर्वानुमान के साथ वाहन चलाना एवं अन्य सड़क प्रयोगकर्ताओं के इस्तेमाल के द्वारा यातायात नियमों चिन्हों का उल्लंघन किया जा रहा जा सकता, रुकने पर भी सुरक्षित चालन करना, मार्ग संकेतों की परवाह न करते हुए अपने तक पहुंचने के उद्देश्य से वाहन चलाना, इस धारणा के साथ वाहन चलाना कि मार्ग उपयोग करने वाले अन्य व्यक्ति अपनी सुरक्षा के लिए सावधान रहेंगे। इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number one है इसका, जो कि आप देख सकते हैं जो है आपके सामने, सावधानी पूर्वक इस पूर्वानुमान के साथ वाहन चलाना कि अन्य सड़क प्रयोगकर्ताओं के इस्तेमाल के द्वारा यातायात नियमों चिन्हों का उल्लंघन किया जा सकता, रुकने पर भी सुरक्षित चालन करना। अगला है स्टॉप लाइन का क्या अर्थ होता है। पहला है आपका रोड जंक्शन या पदयात्री पारपथ के पहले स्थित पाँच सेंटीमीटर चौड़ी सफ़ेद अथवा पीले रंग की रेखा। अगला है रास्ते के मध्य में खींची गई पीली रंग की रेखा। तीसरा है रास्ते के मध्य में स्थित सफ़ेद रंग की रेखा। चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों option number one, option number one है इसका करेक्ट आंसर। तो स्टॉप लाइन का अर्थ होता है रोड जंक्शन या पदयात्री पारपथ के पहले स्थित पाँच सेंटीमीटर चौड़ी सफ़ेद अथवा पीले रंग की रेखा। अगला क्वेश्चन है, किसी भी वाहन का इंजन चलित करने से पूर्व रेडिएटर के पानी का स्तर तथा इंजन तेल का स्तर जांच लेना चाहिए, हेडलाइट की जांच करनी चाहिए, ब्रेक जांचनी चाहिए, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर दोस्तों option number one, option number one आपके सामने जो है वो है आपका रेडिएटर के पानी का स्तर तथा इंजन के तेल का स्तर जांच लेना चाहिए। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, एक मोटरसाइकिल की अधिकतम अनुमत गति सीमा, कोई सीमा नहीं है, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा, साठ किलोमीटर प्रति घंटा, इनमें से कोई नहीं। तो correct answer option number two है जो कि आपको मालूम है अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, वह एक मोटर वाहन जो कि अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक की गति पर चलने के लिए अनुमत है।
पहला है मोटरसाइकिल, मोटर कार, मंजिली वाहन, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है मोटर कार। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। शिक्षा संस्थान के निकट चलने वाली मोटर कार की अधिकतम अनुमत गति चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, बीस किलोमीटर, पच्चीस किलोमीटर, तीस किलोमीटर कितना? इसका करेक्ट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर टू, जो कि है आपका पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा। राज्य के अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग पर चलने वाले ट्रक की अधिकतम गति है। तो राज्य के अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग पर अगर कोई ट्रक चल रहा है तो उसकी जो अधिकतम गति है वो कितनी है? पहला है पचास किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा है अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू, जो कि है आपका अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा। ध्यान रखिएगा अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा इसका करेक्ट आंसर है। राज्य के अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग पर चलने वाले ट्रक की अधिकतम अनुमत गति है। शिक्षण संस्थान के निकट चलने वाले दुपहिया वाहन की अधिकतम गति, पहला है पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा है आपका तीस किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर वन है, जो कि आपके सामने है पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा। शिक्षण संस्थान के निकट चलने वाले दो पहिया वाहन की जो अधिकतम गति है वो पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा दोस्तों है। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर ले लेते हैं। किस वाहन के पिछले हिस्से में मार्ग की ऊंचाई एक मीटर सौ सेंटीमीटर तक वैध है? ट्रैक्टर में, स्ट्रेक वैगन में, मालवाहक में, और लास्ट है आपका आंसर है इसका ऑप्शन नंबर थ्री, जो कि है मालवाहक में। मालवाहक में पिछले हिस्से की मार्ग की ऊंचाई एक मीटर सौ सेंटीमीटर तक वैध है। जब भारी वाहन भरे जाते हैं तो दोनों तरफ से बाहर निकला हुआ रह सकता है। वाहन दोनों तरफ से बाहर निकला हुआ होना चाहिए। भारी वाहन के दोनों तरफ से तक निकला हुआ रह सकता है। इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर टू है, और टू ये है कि वाहन दोनों तरफ से निकला हुआ होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। माल वाहन के पिछले भाग से माल बाहर निकाल निकला रह सकता है। पहला एक सौ पचास सेंटीमीटर, दूसरा है सौ सेंटीमीटर, तीसरा है एक सौ बीस सेंटीमीटर और लास्ट है इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर है आप इसका ऑप्शन नंबर टू, जो कि आपको सौ सेंटीमीटर सौ सेंटीमीटर तक वाहन के पिछले भाग से माल बाहर निकला रह सकता है। शहर में भारी मोटर वाहन की अनुमति अधिक गति है।
तो पहला है आपका पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा है पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा है साठ किलोमीटर प्रति घंटा और लास्ट है इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर टू है जो कि है पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। शहर में भारी मोटर वाहन की अनुमति अधिक गति है दोस्तों, तो वो है यहाँ पर पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। खींचने वाले वाहन और खींचे जाने वाले वाहन के बीच अधिकतम दूरी स्वीकृत है। पंद्रह मीटर, पाँच मीटर, दस मीटर और लास्ट है इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू जो कि है आपका पाँच मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। शहरों में मोटरसाइकिल की अधिकतम अत्यधिक गति है। पहला ऑप्शन है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा है अड़तीस किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा है पचास किलोमीटर प्रति घंटा, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो correct answer option number one जो कि आपके सामने है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। शहरों में मोटरसाइकिल की अधिकतम अत्यधिक गति है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। आप एक दो लेन वाले रास्ते पर वाहन चला रहे हैं, आपके आगे वाला वाहन बहुत ही धीमी गति से चल रहा है, ओवरटेक करने के लिए सामने का रास्ता साफ है। दो लेन वाला रास्ता है जिस पर आप वाहन चला रहे हैं, आपके सामने आगे वाला वाहन जो है वो बहुत धीमी गति से चल रहा है, तो ओवरटेक करने के लिए सामने का रास्ता साफ है। आपको इस वाहन को बाएं हाथ की ओर से निकल जाना चाहिए और दाएं हाथ की तरफ से निकल जाना चाहिए, किसी भी सुविधाजनक ओर से निकलना चाहिए। Correct answer option number one है इसका, जो कि है आपका, आपको इस वाहन के बाएं हाथ की ओर से निकल जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। अन्य वाहन को खींचने वाले वाहन की अधिकतम अनुमति गति है। पहला है आपका बीस किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा है आपका चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा है बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर टू है। ऑप्शन नंबर टू है चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। ऐसे मोटर वाहन जो कि घाट रोड पर तीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से अधिक गति पर चलने के लिए वैध नहीं है। पहला है मार्ग यात्री वाहन, दूसरा है मोटर कार, तीसरा है आपका ऑटो रिक्शा, चौथा है आपका इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर दोस्तों इसका option number two, option number two यानी कि मोटर कार जो कि रोड घाट रोड पर तीस किलोमीटर की घंटा की गति से अधिक गति पर चलने के लिए वैध नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर है मोटर कार। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। वह परिस्थितियों में जिनमें किसी मोटरसाइकिल को नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलाया जा सकता है, रात्रि के समय, दिन के समय, किसी भी परिस्थितियों में नहीं। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर है किसी भी परिस्थितियों में नहीं है। नब्बे किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से नहीं चला सकते हैं मोटरसाइकिल।
अगला है शहरों के अंतर्गत रात्रि के समय चलने वाली मोटरसाइकिल की अधिकतम अनुमत गति कितनी है? पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, तीस किलोमीटर प्रति घंटा, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है जो कि आपके सामने है और वो है तीस किलोमीटर प्रति घंटा। नेक्स्ट ले लेते हैं क्वेश्चन आपके सामने, एक माल वाहक वाहन पर ले जाए जाने वाला अधिकतम अनुमत भार है। पहला है कोई सीमा नहीं है, दूसरा है आपका परमिट के अनुरूप स्वीकृत है, तीसरा है दस टन, चौथा है आपका इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर दोस्तों इसका है आपका दो, आंसर नंबर दो है इसका, जो कि है आपका परमिट के अनुरूप स्वीकृत है। अगला ले लेते हैं, किसी भारी वाहन पर ओवरलोडिंग पर न्यूनतम जुर्माना कितना है? पहला है आपका एक हज़ार रुपये, दूसरा है दो हज़ार रुपये, तीसरा है आपका तीन हज़ार रुपये और चौथा है आपका इनमें से कोई नहीं। तो correct answer option number two है और ऑप्शन नंबर टू है आपका दो हज़ार रुपये। अगला ले लेते हैं, शिक्षा संस्थान के निकट एक ऑटो रिक्शा की अधिकतम अनुमति गति कितनी है? शिक्षा संस्थान के निकट एक ऑटो रिक्शा की अधिकतम अनुमति गति, पहला है पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा है पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा है बीस किलोमीटर प्रति घंटा और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर इसका है दो, तो वो है आपका पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा। किसी शिक्षा संस्थान के निकट ऑटो रिक्शा की अधिकतम अनुमति गति है दोस्तों यहाँ पर, वो है आपकी पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर हम लोग लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन आपने देखा, घाट रोड पर मोटरसाइकिल की अधिकतम अनुमति गति, तो देखते हैं इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है बीस किलोमीटर प्रति घंटा। ऑटो रिक्शा की अधिकतम अनुमति गति, पहला है पचास किलोमीटर, दूसरा है साठ किलोमीटर, तीसरा इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number three है साठ किलोमीटर प्रति घंटा है ऑटो रिक्शा की अधिकतम अनुमति गति। हल्के मोटर वाहन बैठक क्षमता नौ से अधिक की अनुमत गति अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा, सत्तर किलोमीटर प्रति, कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर ऑप्शन है इसका ऑप्शन नंबर वन, जो कि अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा। एक मध्यम मोटर वाहन की अधिकतम अनुमति गति कितनी है? पहला है आपका पचास किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा है पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा है सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, चौथा इनमें से कोई नहीं। Correct answer option number two है जो कि है पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा एक मध्यम मोटर वाहन की अधिकतम अनुमति गति। मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अठासी की धारा एक सौ बारह के अनुसार, मोटर वाहन अधिनियम जो है उसकी धारा एक सौ बारह के अनुसार गति सीमा का उल्लंघन नहीं किया जा सकता, शराब पीने के बाद वाहन नहीं चलाना चाहिए। तीसरा ऑप्शन है आपका बिना कर दिए मार्ग पर वाहन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। चौथा इनमें से कोई नहीं। तो correct answer option number one है इसका, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर गति सीमा का उल्लंघन नहीं किया जा सकता। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि आप ड्राइविंग लाइसेंस के लिए आवेदन कर सकते हैं। पहला ऑप्शन आपके सामने है लर्निंग लाइसेंस जारी होने के तीस दिन उपरांत किंतु छः माह में, लर्निंग लाइसेंस जारी होने के साठ दिन उपरांत किंतु छः माह में। अगला है लर्निंग लाइसेंस जारी होने के नब्बे दिन उपरांत किंतु छः माह में। और इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर वन है लर्निंग लाइसेंस जारी होने के तीस दिन उपरांत किंतु छः माह में।
कौन सा चिन्ह बताता है कि रुकना है? ये वाला पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। करेक्ट आंसर दोस्तों इसका है, आपको पता होगा option number two, option number two, ये वाला, यहाँ पर मेरा एरो है, ये वाला चिन्ह बताता है कि रुकना है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हम लोग ले लेते हैं। शिक्षण संस्था के पास दोपहिया गाड़ी की अधिकतम गति, शिक्षण संस्था है तो उसके पास दोपहिया वाहन की अधिकतम गति तीस किलोमीटर प्रति घंटा, पचास, बीस, तो correct answer option number two है, पचास किलोमीटर प्रति घंटा होना चाहिए। शहरों में भारी मोटर वाहनों की अधिकतम गति चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, पैंतालीस, साठ या फिर इसका आंसर है ऑप्शन नंबर वन, चालीस किलोमीटर प्रति घंटे शहरों में भारी मोटर वाहनों की अधिकतम गति। घाट सड़क में पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाने की अनुमति नहीं है। घाट सड़क में पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे चलाने की अनुमति नहीं है। भारी यात्री वाहन, दूसरा है मोटर कार, तीसरा ऑटो रिक्शा, और correct answer option number three है इसका। ऑप्शन नंबर थ्री है ऑटो रिक्शा। घाट सड़क में पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाने की अनुमति नहीं है। अगला है आपका रात के समय शहरों में कार चलाने की अधिकतम गति, पहला है पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा है तीस, तीसरा पचास, चौथा है और इसका जो आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है, ऑप्शन नंबर थ्री जो कि है आपका पचास किलोमीटर प्रति घंटा रात के समय शहरों में कार चलाने की अधिकतम गति। अगला है क्वेश्चन, किसी राज्य के अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग पर चलने वाली मोटर कार की अधिकतम वैध गति सीमा, चलने वाली मोटर कार की अधिकतम अनुगति है साठ किलोमीटर प्रति घंटा, नब्बे, अस्सी या फिर लास्ट है। इसका जो correct answer option number two है, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। एक मोटरसाइकिल की अधिकतम अनुमत अधिकतम सीमा कोई सीमा नहीं, सत्तर, साठ, इसका ऑप्शन नंबर टू है सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। अगला क्वेश्चन है, एक मोटर वाहन जो कि पचासी किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक की गति पर चलने के लिए अनुमत है, तो वो है आपका मोटर कार होना चाहिए, ऑप्शन नंबर टू करेक्ट है। अगला है, शिक्षा संस्थान के निकट चलने वाली मोटर कार की अधिकतम अनुमत गति, तो यहाँ पर चालीस, तीस, बीस, तो करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए भाई? इसका correct answer option number two है, ऑप्शन नंबर टू जो कि आपका बीस किलो तीस किलोमीटर प्रति घंटा है। राज्य के अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग पर चलने वाली ट्रक की अधिकतम गति पचास किलोमीटर प्रति घंटा, पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा, सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, तो correct answer option number two है जो कि आपका सत्तर पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा है।
अगला है, शिक्षण संस्थान के निकट चलने वाले दुपहिया वाहन की अधिकतम गति सीमा कितनी है? तीस किलोमीटर प्रति घंटा, पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। Correct answer option number one है तीस किलोमीटर प्रति घंटा। शहरों में मोटरसाइकिल की अधिकतम अत्याधिक गति कितनी है? पचास किलोमीटर प्रति घंटा, तीस किलोमीटर प्रति घंटा, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। Correct answer option number one है तीस पचास किलोमीटर प्रति घंटा। भय परिस्थितियों जिनमें किसी मोटरसाइकिल को नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा गति से चलाया जा सकता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों है वो है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, किन्हीं भी परिस्थितियों में नहीं। अगला हम ले लेते हैं क्वेश्चन, शिक्षा संस्थान के निकट एक ऑटो रिक्शा की अधिकतम गति होना चाहिए, तो इसका correct answer option number two है जो कि तीस किलोमीटर प्रति घंटा। शिक्षा संस्थान के निकट हल्के मोटर वाहन की अधिकतम अनुमति गति कितना होना चाहिए? तो पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा, पैंतीस, तीस। तो करेक्ट आंसर दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर थ्री है जो कि पैंतीस किलोमीटर प्रति सॉरी तीस किलोमीटर प्रति घंटा इसका करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन को हम लोग ले लेते हैं। क्वेश्चन है, घाट रोड पर चलने वाली मोटर कार की अधिकतम अनुमति गति है। पहला है पैंतालीस किलोमीटर, दूसरा है तीस किलोमीटर, तीसरा है चौथा है आपका बीस किलोमीटर। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। अगला है आपका घाट रोड पर मोटरसाइकिल की अधिकतम अनुमति गति, तो मोटरसाइकिल की अधिकतम अनुमति गति दोस्तों है आपकी ऑप्शन नंबर थ्री जो कि आपका पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। ऑटो रिक्शा की अधिकतम अनुमति गति दोस्तों यहाँ पर पहला है आपका चालीस किलोमीटर, दूसरा है आपका तीस, पचास। करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर थ्री है पचास किलोमीटर प्रति घंटा। शिक्षा संस्थान के निकट किसी भारी मोटर वाहन की अगर बात करें तो पैंतीस किलोमीटर, पच्चीस किलोमीटर, तीस किलोमीटर, इसका correct answer option number three है तीस किलोमीटर प्रति घंटा। अगला ले लेते हैं, शिक्षा संस्थान के निकट किसी भारी वाहन की अधिकतम गति, correct answer option number three है तीस किलोमीटर प्रति घंटा। शिक्षा संस्थान के निकट किसी मध्यम मोटर वाहन की अधिकतम गति सीमा, तो यहाँ पर correct answer option number one है तीस किलोमीटर प्रति घंटा। घाट रोड पर ऑटो रिक्शा की अधिकतम गति, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर वन पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा। घाट रोड पर भारी मोटर वाहनों की अधिकतम गति सीमा, तो correct answer option number one है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। अगला है आपका घाट रोड पर मध्यम मोटर वाहनों की अधिकतम गति सीमा, तो correct answer option number two है वो है आपका पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये दोस्तों यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए आप लोगों के लिए, और अगर आप ड्राइविंग लाइसेंस के लिए टेस्ट देने जा रहे हैं आपका, तो आपका टेस्ट सौ प्रतिशत पास होगा इस वीडियो को देखने के बाद। Thank you, thank you very much.